आज कानपूर के गुरुद्वारा बावा नाम देव जी फल मंडी की द्वाईनगर में होली के पावंत वहार पर भक्तिवा पंजाबी सब्वेता से फोला महला संगत जोड मेला बनाया गया गुरुद्वारा दिवान हॉल में लखनव से आई गगनदीच सिंग ने गुर्बानी सब्द कीर्दन द्वारा पुष्प वर्षा से गुर्बानी का कीर्दन किया कवीकार मंजीच सिंग ने लोगों को वीर रस्ते भरी कवताओं से मंत्र मुग्द कर दिया दिल्ली से आई वैसाली ट्रेप द्वारा ड्वोल और भांगला से दर्शपों को नाचने पर मजबूत कर दिया गया और दशमेश सश्त्र दल द्वारा माचल आठ का कारक्रम भी हुआ है अउसर पर दिल्ली सिख गुरु द्वारा प्रबंदक कमेटी द्वारा सन 1984 कीवी द्वाओं को चेक वित्रित किये गए 21 तारीक की साम को कानफुर से अमरेच सर्थ दर्बार साहिब जाने वाली लोगों को सम्मान किया गया इस कारक्रम में मुख्य अतिती सांसत सत्य देव पच्वारी जी प्रांद के सनरचक श्री राम जी विधायक महेस्त रिवेदी जी विधायक प्रतिबा सुकला जी विधायक राहुल बच्चा सोनकर जी आदी भाजपा की कारकरता उपस्तित रहें परक्रिम के संदच्छक कुलवन सिंग जी, संदच्छक सुर्जीत सिंग जी, संदच्छक नितु सिंग जी और परजीत सिंग चंडोग सामिल रहे हैं कानपूर से प्रविन सिंग की रिपिसेज रिपोर्ट प्रोग्राम गुर्द्वारा बाबा नामदेव में पहली बार कानपूर में बड़े इस्तर पर हो रहा है जहां गुर्बानी के कीतन से हम संगतों में गुर्गोवे चिंग जी द्वारा हुले मले का भाद समझाते हुए उनकी बानी से जोड़ने का परियास कर रहे हैं वैसे ही पन्जाबी संस्कृत सब्वता शिखों की जो भांगडा गिद्दा कवी और विशेश जो गुर्गोवे चिंग जी को प्री था मार्शल आर्ट गत्का जो कैसे अपनी रच्छा करनी है सुरच्छा करनी है और किसी मजलूम पर अगर कोई आच आ जाए या कोई बुरी नियत से देखे तो उसकी कैसे मदद करनी है मैं और युद में कैसी आपकी ललकार हो बोले सोने हाल हो सासली अकालओ उस पन्थ की मर्यादा को रखते वए साध़ी आजका जाएगे बहुत बहुत आप का धन्नवाद हुली की बहुत बहुत शुद्वारा समनाएं में सातों चर्णों के लिए मोधी योगी की सरकारों के लिए भारती जनता पार्टी के परचंट बहुमत के लिए जो साथ पार्ट रखे थे वो निर्भगन समाप्ट हुए और हमारी अर्दास आप जानते हैं कि पूरी हुई इस खुशी को भी आज हम भारती जनता पार्टी कि कहीं विधायकों को नामचीन चीजों को बुला कर और उन कारकरतों को जिनके बदोलत आज योगी मोधी मोधी पूरे शैज़ में हो रहा है उनको बुला के सम्मानित करेंगे सुर्जी सिंग ओबराई जी दिल्ली से गुर्द्वारा परबंदक कमेटी द्वारा 1984 में विद्वाओं को मदद के लिए जो 11-11 जार के चक दिये जाते थे वो आज यहां पे वित्रत भी किये जाएंगे और हम लोग फुर उना मांग करने जा रहे हैं कि साइटी के दोशी उनको अगर 15 या 20 दिन के अंदर सरकार जेल नहीं बेशती है तो हमें मजबूरी भारती जनता पारटी के वरिष्ट पदा दिखारियों से मिलके उत्तर परदेश के बारे में बताना पड़ेगा कि किसी तरीके से जब आपने साइटी शुरू करी उसकी जांचे शुरू हुए की उसके लिए विशेज रुप्जे सुजीत सिंग ओवराय जी मेहनत करके आज किसी मुकाम में पहुचे तो उसको मिलना चीए क्योंकि आप देश का महाल समझ रहे हो कोई कश्मीर फाइल को को रहा है को गोद्रा को रहा है को यह अध्या को रहा है हम किस को रहे हम तो 1984 बरावर रो रहे हैं 127 आदमियों के कातिल हमारे बीच में बैटें अब अगर वो नहीं नहीं होगा तो हम नहीं लेना जानते हैं हमारी एक जिन्दा कुण कि अध्यात्मिक दिश्टी से देखो कि यह उसी का खेल है क्या करना वो चाहता यह वो बहतर जानता है हम लोगों को यह का गया तेरा किया नीठा लागे हम उस भाने को सविकार करते हैं और यह तो जिसने गलत काम करने के लिए परमानू या यह बनाए हत्यार उसका उप्योग हो तो हो गाई चाहे उसके ऊपर हो चाहे दुस्मन के ऊपर हो चाहे अपने नीद पे हो यह हम लोगों का मसला नहीं है हम तो अपनी समस्याओं से नहीं जूच पा तो हम दूसरे देशों को क्या देखें हमें इसमें कोई टिपनी नहीं करनी है हां युक्रेन को और पुतिन को युक्रेन को मान जाना चाहिए था यह उसने गलती की किसी का देश हित जो सिंहासन में बैठा है उसको आम नागरी के जनित में कदम मांग अगर माफी मांग लेता नाटो में ना जाता त्याका उसकी दुखान बंद हो गए थी या राजपतिपत से नीचे आ गया था उसने अच्छे वले एक महल को ऐसा महल जिसको देखने के लिए दुनिया तरस्ती थी उसको बरबात कर दिया तो इत्यास उनको कभी माफ नहीं करेगा